वेलकम टो इशानी वीडियो जरूर कर लेना क्योंकि हम आपको ऐसी ही रियल और इंटरस्टिंग अबीड हमेशा प्रॉइट कराते रहते हैं आने वाले एपिसोड में आप सब को देखने को मिलेगा कि अब यहाँ पर राजवीर और पलकी के बीच में नजदी क्या बढ़ेंगी राजवीर पलकी एक दूसरे के नजदीक आएंगे पलकी यहाँ पर राजवीर का ख्याल रखे कि और उसके साथ साथ राजवीर आधी से ज़्यादा बाते अब शेयर करते हुए पलकी से नज़र आएगा जिसके बाद में यहाँ पर उन दोनों के बीच में अंडरस्टेंडिंग भी बढ़ते हुए नजराई की वहीं दूसरी तरफ शौरे को जिल से बाहर निकालने के लिए अब नया प्लैन बनाने वाला है और नहीं यहाँ पर बातें पूरी तरह सामने रखने वाला है शौरे के वो भी राजवीर और राजवीर की बात शौरे को मानने ही पड़ेगी वहीं अब यहाँ पर सबसे बड़ा खेल खेलने वाला है पांडे और पांडे यहाँ पर अब अपने आपको ही एक सबसे बड़ा यहाँ पर समयने वाला है लेकिन उसकी ये गलती है जिसमें प्रीता, करन और उसके साथ साथ राजवीर सब मिले हुए है और उसके साथ साथ मिलकर अब यहाँ पर मज़ा चखाने वाले हैं पांडे को अब यहाँ पर पांडे की पूरी तरसे छुटी होने वाली है लेकिन अब आप सब के कहीं सारे सवाल थे generation leap से related तो उसके जवाब दे देते हैं सबसे पहला सवाल यहाँ पर पारस कलनावत ने पूरी तरह से जवाब दे दिया है और Generation Leap की बात करें तो Generation Leap नहीं आने वाला क्योंकि आने वाले एपिसोड में अभी यहाँ पर स्टोरी लाइन को चेंज किया जाएगा स्टोरी लाइन में चेंज होते ही आप सबको कई सारे बड़े यहाँ पर खुलासे होते हैं जिखाई देंगे और साथी साथ निधी और करेंट प्रीता क्या यहाँ पर वार और यहाँ पर तकराट फिर से नज़र आने वाली है तो आप कितने ज़्यादा एक्साइटीड आने वाले एपिसोड देखनें लिए कमेंट करके जरू बताना मिलते हम आपको नेक्स्ट टूडियो में थैंक यू